और दोस्तों, Shyam classes ringus में आपका स्वागत है। मैं सुरेश कुमार एक बार फिर से आपके साथ। दोस्तों, आज आपका 20 मार्च का जो पेपर है वो पूरा का पूरा पेपर लेके आए हैं, यानी इसकी पूरी पीडीएफ फाइल है। तो दोस्तों, अगर चैनल को पहली बार विजिट करें तो सब्सक्राइब जरूर करना। अगर वीडियो आपको अच्छा लगे तो इसको लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ अधिक से अधिक शेयर करना, क्योंकि दोस्तों इस चैनल के माध्यम से आपको iti की पल पल की अपडेट दी जाती है। साथ ही iti की सभी विषयों की या ट्रेडों की ऑनलाइन क्लास लगाई जाती है। अब आप ट्रेड थ्योरी की क्लास देख सकते हो, साथ ही यहाँ पर सोलो पेपर हल कराए जा रहे हैं। तो दोस्तों आज हम करेंगे 20 मार्च के पेपर का एनालिसिस, जिसमें आपके बहुत से ट्रेड थ्योरी के क्वेश्चन मिले हैं और बहुत ही आपके इम्प्लीमेंटेशन स्किल के क्वेश्चन मिले हैं। तो दोस्तों लगभग साठ या सत्तर क्वेश्चन है टोटल। तो दोस्तों वीडियो में लास्ट तक जरूर बने रहना, क्योंकि यहाँ से बहुत से क्वेश्चन मिलने वाले हैं। ठीक है दोस्तों, तो आप चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन जरूर दबाना, जिससे आपको अगली क्लास का नोटिफिकेशन मिल जाएगा। तो ज़्यादा वक्त खराब नहीं करें, स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन था दोस्तों आपका the unit of magnetic flux. तो बताओ चुंबकीय फ्लक्स की इकाई क्या होती है दोस्तों? तो वो होती है वेबर। क्या होती है? वेबर। आगे आपकी हेनरी, हेनरी किसकी है? हेनरी आपके जो इंडक्टर होता है, तो इंडक्टर की कहते हैं हेनरा। और टेस्ला किसकी होती है? टेस्ला की। बल्कि वेबर मीटर की होती है, चुंबकीय फ्लक्स की इकाई होती है वेबर मीटर। अगला क्वेश्चन है दोस्तों आपका, इसी के साथ देखते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों आपका डीसी जनरेटर। क्वेश्चन देखो दोस्तों काफ़ी अच्छा है। डीसी जनरेटर की बॉडी खालिस्तान से बनी होती है। तो बताओ दोस्तों डीसी जनरेटर की बॉडी किसके अंदर? तो दोस्तों आपके डीसी जनरेटर की बॉडी होती है वो ढलुआ लोहा यानी ढलुआ इस्पात की बनी होती है। हाँ, आपकी जो लेमिनेटेड कोर है ये सिलिकॉन स्टील का जो आपका आर्मेचर बनाता है उसकी पत्तियाँ लेमिनेटेड कोर की बनी होती है, यानी वो लेमिनेटेड कोर होती है, एल्यूमिनियम की नहीं होती है, विद्युत ये होती है। तो इसका करेक्ट आंसर क्या है? डलवा लोहा यानी डलवा लोहे का बना होता है क्या आपका डीसी जनरेटर की बॉडी यानी ऊपरी भाग। इसमें आपको अलग अलग पूछता है, मोटर में पूछे तो इसमें छोटी और बड़ी मोटर पूछ लेता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है ये क्वेश्चन भी। क्वेश्चन है निम्न में से कौन सा एक एकीकृत उपकरण है? एकीकृत यानी जो एकत्रित करता है, एकत्रित यानी जो कुल दिन की या कुल महीने की एनर्जी एकत्रित करता है उसे बोलते हैं एनर्जी मीटर। तो ये आ गया आपका एनर्जी मीटर जो के डब्ल्यू एच यानी किलोवाट घंटे में इसका मापन करता है। वोल्ट मीटर होता है जो वोल्टेज की गणना करता है, जो समांतर क्रम में लगता है। एनर्जी मीटर है जो के डब्ल्यू एच की गणना करता है, जो भी समांतर क्रम में लगता है। वाट मीटर है तो वाट मीटर क्या होता है आपका, जो आपका समांतर क्रम में लगता है। एम मीटर होता है ये श्रेणी क्रम में लगाया जाता है जो धारा की गणना करता है दोस्तों। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, देखो काफी अच्छा क्वेश्चन आ रहा है। हाँ दोस्तों देखो, दोस्तों क्वेश्चन देखो, पोर्सलिन is a बटा एन, यानी पोर्सलिन का क्या बना होता है? तो दोस्तों हमेशा पोर्सलिन का आपका इंसुलेटर बना होता है। क्या बना होता है? इंसुलेटर। तो करेक्ट आंसर ए। कंडक्टर होता है वो चालक होता है। सेमी कंडक्टर, सेमी कंडक्टर आपको जर्मेनियम हुआ है, सिलिकॉन होता है। और सुपर कंडक्टर यानी जो मजबूत कंडक्टर होता है वो आपका अलग अलग होते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, काफ़ी अच्छी क्वेश्चन है दोस्तों। हाँ, एफ S F six circuit breaker की कार्यशील वोल्टेज खालिस्तान होती है। तो दोस्तों आपका F S six circuit breaker उसकी कार्यशाली वोल्टेज होता है 36 किलो वोल्ट से 760 किलो वोल्टेज, यानी जो हाई वोल्टेज होती है वो इसकी गणना में की जाती है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, दोस्तों वीडियो लास्ट तक वीडियो में लास्ट तक जरूर बने रहना क्योंकि काफ़ी अच्छे क्वेश्चन मिले। अगला क्वेश्चन है, कम्यूटेटर खंड में इंसुलेटेड करने के लिए निम्न में से किस सामग्री का प्रयोग किया जाता है? यानी कुल मिला के कम्यूटेटर सेगमेंट्स होते हैं उनके बीच में कौन सा इंसुलेशन भरा जाता है? तो वो भरा जाता है आपका अभ्रक। क्या भरा जाता है? अभ्रक, जो किस श्रेणी में आता है? सी श्रेणी में आता है। तो करेक्ट आंसर दो नंबर। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, B I S B I S के अनुसार फर्श से स्विच बोर्ड की ऊंचाई होनी चाहिए। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन दोस्तों, लगभग सभी को आता भी होगा। तो 1.5 मीटर स्विच बोर्ड की ऊंचाई होती है, आ ये दे रही है 2.25, तो ये आपके फर्श से आपका जो छत पंखा होता है उसकी ब्लेड की दूरी होती है 2.25 से लेकर 2.50। ठीक है दोस्तों, तो आपके एक ही क्वेश्चन में दो क्वेश्चन क्लियर हो चुके हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, हाँ पहले पार्ट से क्वेश्चन पूछा गया था तो हेलोन सीटीसी प्रकार के अग्निशामक का खालिस्तान बुझाने के लिए प्रयोग किया जाता है। तो बताओ दोस्तों, यानी हेलोन या कार्बन सीटीसी यानी कार्बन टेट्राक्लोराइड अग्निशामक यंत्र का उपयोग कहाँ कौन सी आग बुझाने के लिए करते हैं? तो दोस्तों वो आपकी बिजली से लगी आग बुझाने के लिए करते हैं दोस्तों। बल्कि आपका तरल सामग्री से लगी आग को बुझाने के लिए किसका उपयोग करते हैं? तो ये आपका <coughs> तरल सामग्री से लगे, इसके लिए हम फोम टाइप भी कर सकते हैं। पेट्रोल गैस से लगी आग को बुझाने के लिए इसे हम, इसको हम किससे कर सकते हैं? जाग प्लवन विधि से कर सकते हैं। और ठोस सामग्री से लगी आग को बुझाने के लिए इसे हम पानी वाला अग्निशामक यंत्र काम में ले सकता है। ठीक है दोस्तों, इसी प्रकार अगला क्वेश्चन दोस्तों, हाँ नीचे से चल रहे हैं दोस्तों आज। और ट्रांसफार्मर के नो लोड करंट का मान खालिस्तान होता है। तो बताओ तो नो लोड पर, तो ध्यान रखना दोस्तों, ट्रांसफार्मर के फुल लोड अवस्था से नो लोड अवस्था तक वोल्टेज का मान परिवर्तित होता है दो से पाँच परसेंट। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों, दो से पाँच परसेंट वोल्टेज का मान कम ज़्यादा हो सकता है दोस्तों। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, तीन फेज वाले मोटर स्टार्टर में पुश बटन कहाँ संयोजित किए जाते हैं? तो, <coughs> तो दोस्तों वह नियंत्रण सर्किट की श्रृंखला में लगाया, यानी नियंत्रण आपका जो सर्किट है उसकी सीरीज में लगाया जाता है। आपकी एनवीसी क्या होती है? समांतर में होती है, ऑन पुश बटन होता है और एनवीसी होता है। तो आपको यही पूछ रहा है कि उसमें पुश बटन कहाँ लगता है, वो आप हमेशा सीरीज में लगाया जाता है दोस्तों। अगला क्वेश्चन दोस्तों, डीसी मोटर की दिशा को कैसे बदला जा सकता है? काफ़ी अच्छा क्वेश्चन तो, तो ध्यान रखना, डीसी मोटर में क्या होता है, फील्ड या आर्मेचर के कनेक्शन बदल कर उसकी गुण दिशा चेंज कर सकते हैं, या आर्मेचर में विद्युत धारा की दिशा चेंज करके उसमें उसमें आर्मेचर फील्ड में कनेक्शन चेंज करके या उसमें चुंबकीय क्षेत्र की दिशा चेंज करके उसकी उसकी गुणगति चेंज कर सकते हैं। लेकिन आपका करेक्ट आंसर यही होगा। ठीक है दोस्तों, अगला क्वेश्चन दोस्तों आपका क्वेश्चन है, वायरिंग वायरिंग प्रणाली में सबसे सस्ता और आसान तरीका है। वायरिंग प्रणाली में सबसे सस्ता और आसान तरीका कौन सा है? तो दोस्तों वो होती है आपकी क्लिट वार्निंग। क्या होती है? क्लिट वार्निंग, यानी जो आपके बेटन वार्निंग होती है जो आपकी पीवीसी की बनी होती है। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन दोस्तों, तो इसमें आएगा एक करेक्ट आंसर। अगला क्वेश्चन दोस्तों, पावर फैक्टर इज, बताओ दोस्तों पावर फैक्टर इज, इसमें पूछ रहा है कि पावर फैक्टर क्या होता है, तो इसमें होता है रियली पावर और अप्रेंटिव पावर को बोलते हैं पावर फैक्टर। यानी पावर फैक्टर कैसे कहते हैं, तो रियली यानी वास्तविक शक्ति और आभासी शक्ति के अनुपात को क्या कहते हैं, पावर फैक्टर कहते हैं। तो ये पूछ रहा है, आंसर में आएगा रियली पावर बटे अप्रेंटिस पावर को क्या कहते हैं, पावर फैक्टर कहते हैं। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन। वेव वाइंडिंग में कितने समांतर पथ होते हैं? अब दोस्तों देखो, एक तो होती है आपकी वेव वाइंडिंग और एक होती है आपकी लेप वाइंडिंग, ठीक है दोस्तों। तो वेव वाइंडिंग क्या होता है, इसमें होता है ए बराबर दो, और आपकी जो लेप वाइंडिंग होती है इसमें होता है ए बराबर पी, यानी कुल मिला के इसमें तो ओनली दो ही होंगे समांतर पथ, और इसमें क्या होगा, जितने आपके लेप, लेप वाइंडिंग में ये सिरे होंगे उतने इसके समांतर पथ होंगे, यानी समान होंगे। तो करेक्ट आंसर दो। अगला क्वेश्चन दोस्तों, एक पूर्णतः आवेशित सीसा एसिड बैटरी का विशिष्ट गुरुत्व क्या होगा, यानी उसका आपेक्षिक घनत्व क्या होगा? तो दोस्तों वो होगा 1280, यानी कुल मिला के 1250 से लेके 1280 तक इसका पूर्ण, पूर्ण चार्ज बैटरी का आवेग आपेक्षिक घनत्व होता है। और आपेक्षिक घनत्व किससे मापते हैं, हाइड्रोमीटर से मापते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, AC circuit, AC circuit, AC circuit में अगर वोल्टेज और करंट के बीच का नब, बीच फेज का अंदर नब्बे डिग्री है तो विद्युत शक्ति खालिस्तान होगी। तो ध्यान रखना, अगर एसी सर्किट में वोल्टेज और करंट के बीच फेज अंतर नब्बे डिग्री है तो उसमें विद्युत शक्ति क्या होगी, शून्य होगी। और इसके अलावा पूछे कि नब्बे डिग्री का फेज अंतर होता है तो उसे कौन सी राशि कहते हैं, तो एक तो होता है आपकी एंटीफेज, एक होती है क्वाड्रेंचर। तो नब्बे डिग्री के फेज अंतर पर जो राशि होती है उसे क्वाड्रेंचर कहते हैं, और एक सौ अस्सी डिग्री पर होती है उसे एंटीफेज राशि कहते हैं। क्वेश्चन दोस्तों इस प्रकार भी पूछा जा सकता है, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन दोस्तों। अगला क्वेश्चन दोस्तों, निर हाँ आमतौर पर थ्री फेज सिक्योर केज प्रेरण मोटर का पूर्ण भार करंट कितना होता है? तो दोस्तों ध्यान रखना वो निर्धारित एचपी का डेढ़ गुना होता है। स्टार्टिंग में निर्धारित करंट का कितना होता है, निर्धारित एचपी का डेढ़ गुना होता है दोस्तों। अगला क्वेश्चन दोस्तों, एम एफ का पूरा रूप, एम एम का पूर्ण रूप क्या होता है, यानी एम एफ की फुल फॉर्म मैग्नेटोमोटिव फोर्स, यानी ये आपके चुंबक वाला लेसन है जिसमें एफ एम से इसको दर्शाते हैं कुल मिला के। तो ठीक है दोस्तों, एफ एम बराबर क्या होता है, एन इंटू आई। तो यहाँ पर एम एम की फुल फॉर्म पूछ रहा है, तो ये होती है आपकी मैग्नेटोमोटिव फोर्स, मैग्नेटोमोटिव फोर्स। जिस प्रकार वैद्युतीय परिपथों में ई एम एफ होता है यानी इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स होता है, उसी प्रकार चुंबकीय परिपथों में एम एफ यानी मैग्नेटोमोटिव फोर्स होता है। तो काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों। अगला क्वेश्चन दोस्तों, आप कोरोना प्रभाव कैसे कम कर सकते हैं, यानी आपकी जो बैटरी के लेड एसिड बैटरी के टर्मिनल है <coughs> उन पर कोरोना प्रभाव पड़ जाता है, यानी उस पर नीले या सफ़ेद रंग की परत चढ़ जाती है, तो उसको दूर करने के लिए क्या करते हैं, तो दोस्तों इसमें देखो कंडक्टर और एस सी एस आर यानी aluminium conductor steel reinforce conductor के प्रयोग के बीच उचित अंतराल रखेंगे, यानी उन दोनों के बीच में उचित अंतराल रखेंगे, जिसके कारण ये दोष नहीं होगा। तो करेक्ट आंसर दो नंबर दोस्तों।
बल्कि इसका एक और है, यानी आप कोरोना प्रभाव को कम करेंगे, यानी उस पर गर्म पानी से भिगो के कपड़े उसके वो उन कंडक्टर को साफ कर लेंगे और उस पर ग्रीस का लेप कर देंगे दोस्तों। ऑप्शन में ये दे रखा तो ऑप्शन का दो एक नंबर सही है दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, प्रेरणा मोटर के रोटर और स्टेटर स्टेटर खालिस्तान से बने होते हैं। तो बताओ दोस्तों किससे बने होते हैं? ध्यान रखना प्रेरणा मोटर का रोटर और स्टेटर ओनली लेमिनेटेड कोर से बने होते हैं। किससे बने होते हैं? लेमिनेटेड कोर से बने होते हैं। जिससे क्या होता है, लेमिनेटेड कोर क्यों की जाती है? जिससे कि उसमें क्या होती है, आपकी स्टेटिक क्षति का मान कम रहे। क्या रहे? स्टेटिक क्षति का मान कम रहे। अगला क्वेश्चन दोस्तों, वेव वार्निंग में खालिस्तान होता है। अभी दोस्तों आपको पूछा था कि वेव वार्निंग में समांतर पथों की संख्या कितनी होती है? दो। तो देखो दोबारा क्वेश्चन आ गया वेव वार्निंग में समांतर पथों की संख्या कितनी? दो। और लेव में पूछे तो ए बराबर पी बराबर होते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन दोस्तों, निम्न में से कौन सा इंसुलेशन प्रतिरोध परीक्षण है? यानी कुल मिला के इंसुलेशन प्रतिरोध मापने के लिए कौन सा कौन सा परीक्षण काम में लेंगे? तो इसके लिए मेगर आता है, टेकोमीटर जो स्पीड मापने काम में आते हैं, मल्टीमीटर जो वोल्टेज धारा प्रतिरोध तीनों, वाट मीटर जो शक्ति मापने काम में आता है दोस्तों। अगला क्वेश्चन दोस्तों, एक तीन फ़ेज़ पचास एच जेड प्रेरणा मोटर पंद्रह सौ आर में चल रही है तो पोलो की संख्या, क्योंकि आपको मानो दोस्तों एफ बराबर क्या होता है, पी अपॉन एन बटा एक सौ बीस। तो यहाँ पर आपको पी पूछ रहा है तो पी पी पूछा तो इन दोनों को वजन बना दो तो ये हो जाएगा एफ इंटू एक सौ बीस बटा एन, ठीक है। तो एफ कितना है पचास और एक सौ बीस का एक सौ बीस, स्पीड कितनी है पंद्रह सौ, ठीक है दोस्तों। तो अब देखो <coughs> स्पीड पंद्रह सौ है दोस्तों, तो एक दो एक दो जीरो से दो जीरो कट गई दोस्तों, पाँच तीन पंद्रह और तीन चौक बारह, चार पोल आ रहे दोस्तों, तो इसका करेक्ट आंसर क्या आएगा चार पोल। अगला क्वेश्चन दोस्तों, Which of the following test is use the distance of earthing fault location of cable. तो बताओ दोस्तों इसका किस प्रकार ज्ञात करेंगे? तो वो होता है तो आपके मुरी लूप टेस्ट, यानी इस टेस्ट के द्वारा हम इसका फॉल्ट टेस्ट जाँच कर सकते हैं। तो करेक्ट आंसर चार नंबर दोस्तों। अगला क्वेश्चन दोस्तों, किस ट्रांसफार्मर में कोई क्षय नहीं होती है, यानी कोई क्षति नहीं होती है? तो दोस्तों आपका आदर्श ट्रांसफार्मर होता है उसमें कोई क्षति नहीं होती है। दोस्तों एक बात मैं आपके साथ क्लियर कर दूँ, कभी भी कोई भी ट्रांसफार्मर आदर्श ट्रांसफार्मर नहीं होता है। क्यों? क्योंकि उसमें कुछ ना कुछ लॉसेस होता है। लेकिन एक काल्पनिक उदाहरण के आधार पर बताया कि आपका आदर्श ट्रांसफार्मर होता है उसमें शून्य क्षति होती है, लेकिन होती है, लेकिन इसमें करेक्ट आंसर क्या आएगा, यही आएगा दोस्तों। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, बिजली की गति खालिस्तान होती है। तो बताओ दोस्तों बिजली की गति होती है होती है तो बिजली की गति होती है तीन इंटू दस की घात आठ मीटर प्रति सेकंड। लेकिन वैसे अगर मिली प्रति सेकंड पूछे तो उसका करेक्ट आंसर आएगा अठारह हज़ार छः सौ हाँ एक लाख छियासी हज़ार मिली प्रति सेकंड। तो करेक्ट आंसर सी। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, क्वेश्चन है फ्लेमिंग के दाएँ हाथ का नियम, फ्लेमिंग के दाएँ हाथ का नियम क्या दर्शाता है? तो फ्लेमिंग का दाएँ हाथ का नियम दोस्तों आपको ध्यान है, जब फ्लेमिंग के दाएँ हाथ के नियम के अनुसार पहले अंगुली चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को और बीच की यानी तर्जनी अंगुली क्या दर्शाती है, ई एम एफ की दिशा को और अंगूठा उसके घुमाव की दिशा को दर्शाता है। तो इसमें क्या दर्शा रहे, प्रेरित ई एम एफ की दिशा दर्शाता है। करेक्ट आंसर सी।
अगला क्वेश्चन दोस्तों, संतुलित लोड से जुड़े तीन फेज वाले स्टार में न्यूट्रल करंट खालिस्तान होगी। तो ध्यान रखना तीनों स्टार में जुड़े हैं तो न्यूट्रल हमेशा क्या रहेगी, शून्य करंट रहेगी। तो करेक्ट आंसर है दो नंबर दोस्तों। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, दोस्तों हम आपके लिए इतना कुछ करें तो यार वीडियो को लाइक जरूर कर दो और अपने दोस्तों को अधिक शेयर करना और सब्सक्राइब करने के बाद में बेल आइकन को जरूर दबाना जिससे अगली क्लास का नोटिफिकेशन मिल जाए, क्योंकि हम आपको हर मॉडल पेपर हल करवाएंगे। अगला क्वेश्चन दोस्तों आपका, विशुद्ध इंडक्टिव सर्किट में पावर खालिस्तान होता है। तो ध्यान रखना विशुद्ध में हमेशा शून्य पावर होता है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, कर्षण यानी ट्रैक्शन कार्य के लिए किस मोटर का प्रयोग किया जाता है? दोस्तों वो आपकी डीसी सीरीज मोटर होती है। कौन सी होती है? डीसी सीरीज मोटर होती है दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, आमतौर पर डीओल स्टार्टर का प्रयोग खालिस्तान की थ्री फेज प्रेरण मोटर को चालू करने के लिए किया जाता है। तो दोस्तों वह पाँच एच पी तक की मोटर को लेकर। दोस्तों देखो पेपर काफ़ी बड़ा है तो मैं ज़्यादा डिटेल से नहीं बता सकता हूँ, क्वेश्चन क्लियर कर रहा हूँ, लेकिन जब कभी मैं बीस तीस क्वेश्चन लेके आऊँगा तो आपके चारों ऑप्शनों में चारों आंसर क्लियर करके बताऊँगा दोस्तों। आगे एक स्टेम्पर मोटर में के प्रति घूर्णन में कितने छोटे स्टेप होते हैं? तो वो होते हैं दो सौ स्टेप होते हैं दोस्तों। अगर कोई क्वेश्चन नहीं आई तो आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर सुझाव दीजिए। एक तीन फेज चार पोल पचास एच वाली तुल्यकालीन मोटर की तुल्यकालीन स्पीड क्या आती है? तो इसमें एन बराबर क्या होता है, एफ, एफ कितनी है पचास। एक बार मैं आपको सूत्र क्लियर कर देता हूँ क्योंकि आप स्पीड एन बराबर होता है दोस्तों एफ इंटू एक सौ बीस बटा पी। तो एफ पचास है, एक सौ बीस बटा पोलो की संख्या कितनी दे रखी है आपको चार, तो चार तीन बारह, तीन पंजो पंद्रह सौ आर पी एम इसकी क्या होगी स्पीड। करेक्ट आंसर तीन नंबर। अगला क्वेश्चन दोस्तों, तांबे यानी कॉपर की परमाणु संख्या कितनी होती है? काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। तो दोस्तों वो होती है उनतीस। कितनी होती है? उनतीस। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, गीजर का थर्मोस्टेट प्रेशर क्या होता है? तो गीजर का थर्मोस्टेट प्रेशर होता है बत्तीस डिग्री सेंटीग्रेड से अट्ठासी डिग्री सेंटीग्रेड तक दोस्तों। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, प्लेट भूसंयोजन के लिए, प्लेट भूसंयोजन के लिए जी आई, जी आई भूसंयोजन प्लेट का मानक आकार क्या होता है? तो दोस्तों यह आपको क्या पूछा जी आई का, तो वो होता है साठ इंटू साठ इंटू छः पॉइंट पैंतीस, यानी साठ बाई साठ की तो प्ले, आपकी प्लेट होगी और उसके मोटाई कितनी होगी जीरो ये छः सौ छः पॉइंट पैंतीस एम उसकी मोटाई होती है। अगर यही चीज़ आपको और गड्ढे की मुझे तो गड्ढा होगा आपका नब्बे इंटू नब्बे बाई का आपका गड्ढा होगा दोस्तों। अगला क्वेश्चन दोस्तों, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है ये दोस्तों, दो तीन बार एग्जाम पूछ लिया गया है। ओम के नियम के अनुसार वोल्टेज किसके बराबर होता है? तो दोस्तों ओम के नियम के अनुसार वोल्टेज V बराबर I R के अनुसार होता है, जिसका करेक्ट आंसर सी। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, आर सी सी पोल का प्रयोग खालिस्तान लाइन में किया जाता है। पहले दोस्तों आर सी सी का फुल है रोड़ी कंक्रीट सीमेंट, फुल फॉर्म इसकी ये होगी। अब ये कहाँ प्रयोग दे, ये ग्यारह के वी में काम नहीं, ग्यारह हज़ार लाइन में हम आर सी सी के पोल प्रयोग करते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, उद्योगों में सुरक्षा के उद्देश्य से सिंगल, सिंगल फेज प्रेरण मोटर खालिस्तान द्वारा संचालित होती है। तो बताओ दोस्तों किससे होती है? तो single phase motor dual starter से संचालित होती है दोस्तों। करेक्ट आंसर है तीन नंबर।
अगला क्वेश्चन दोस्तों, निम्न में से किस प्रकार का लैंप डीसी सप्लाई पर काम करता है? तो दोस्तों आपका आर्क लैंप होता है वो डीसी सप्लाई पर कार्य करता है और ये बाकी के तीनों लैंप आपके एसी सप्लाई पर कार्य करते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, संगलन यानी फ्यूजिंग कारक है। तो दोस्तों फ्यूजिंग कारक क्या है? तो ये होगा न्यूनतम फ्यूजिंग विद्युत धारा और श्रेणीकृत फ्यूजिंग विद्युत परिपथ, यानी कुल मिला के आपका फ्यूज होता है वो श्रेणी परिपथ में हमेशा फेज तार मिलेगा। तो करेक्ट आंसर दो नंबर दोस्तों। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है। सजावटी श्रृंखला प्रकाश व्यवस्था के लिए 240 वोल्ट की सप्लाई के लिए 4 वोल्ट के कितने बल्ब जुड़ते हैं? तो दोस्तों 240 वोल्ट है और एक बल्ब की वोल्टेज कितनी है? 4, तो चार छिगी चौबीस, तो कुल मिला के 60 लैंप लगाए जाएंगे। तो करेक्ट आंसर 4 नंबर। अगला क्वेश्चन है, DC motor, DC motor starter का प्रयोग खालिस्तान के लिए किया जाता है, यानी क्यों किया जाता है स्टार्टर का उपयोग? प्रारंभिक करंट को नियंत्रित करने के लिए। किसके लिए? प्रारंभिक करंट के नियंत्रित करने के लिए। क्यों? क्योंकि आर्मेचर, आर्मेचर वाइंडिंग का प्रतिरोध कम, ये भी सही है दोस्तों। फील्ड वाइंडिंग का प्रतिरोध ये भी बस ये कम होता है। तो दोस्तों इसका करंट हो गया, प्रारंभिक करंट नियंत्रित कर लेंगे तो नहीं तो आर्मेचर का प्रतिरोध कम हो ज़्यादा कोई इफेक्ट नहीं पड़ता। तो करेक्ट आंसर दो नंबर। अगला क्वेश्चन दोस्तों, एक फेज वाली कैपेसिटी स्टार्ट मोटर का संधारित्र स्विच खाली स्थान में जुड़ा होता है तो वह हमेशा स्टार्टिंग वाइंडिंग के श्रेणी क्रम में जुड़ा होता है। तो करेक्ट आंसर एक नंबर दोस्तों। अगला है दोस्तों, कलर कोडिंग वाला क्वेश्चन पूछ रहा है मेरे हिसाब से, रंग कोडिंग प्रतिरोधकता में सोने की पट्टी द्वारा दर्शित सहनशीलता पूछ रहा है। तो दोस्तों प्लस माइनस सोने का कितना होगा सुहागे का, तो इसमें क्या हो जाएगा, कलर कोडिंग की पट्टी द्वारा रंग कोडिंग प्रतिरोधक में सोने की पट्टी के बजाय तो आ रहा हुआ आपका प्लस माइनस पाँच परसेंट कम ज़्यादा होती है दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, यदि रंगों का क्रम लाल, पीला, भूरा और सुनहरा क्रम में है तो रंग कोडिंग में कार्बन प्रतिरोधक का क्या होगा? तो दोस्तों ये आप बी बी रो जी बी रो ग्रेविटेशन से आप उस आसानी से ज्ञात कर लें तो उसका करेक्ट आंसर आएगा ए। क्योंकि दोस्तों पेपर काफ़ी बड़ा हो रहा है तो आप हल कर देना, फिर हमें जरूर कमेंट बॉक्स में इसका आंसर बताना, एकदम करेक्ट मेरे हिसाब से ए ही होना चाहिए। अगला क्वेश्चन दोस्तों, तीन फेज वाली आपूर्ति प्रणाली में न्यूट्रल रंग पॉइंट खालिस्तान कनेक्शन उपलब्ध नहीं होता है, तो वो दोस्तों होता है डेल्टा में, यानी डेल्टा में कभी भी न्यूट्रल नहीं होता है। हाँ स्टार में जरूर न्यूट्रल होता है क्योंकि स्टार इस प्रकार होता है तो इसमें न्यूट्रल इस प्रकार निकल जाता है और आपका डेल्टा इस प्रकार होता है। डेल्टा में हमेशा क्या निकलते हैं, तीन फेज ही निकलते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, बी आई एस के अनुसार किसी भी संस्थापक में पूर्ण लोड पर अधिकतम वोल्टेज पाथ ड्रॉप खालिस्तान से अधिक नहीं होना चाहिए। तो दोस्तों ध्यान रखना, आपका वोल्टेज ड्रॉप प्लस माइनस पाँच परसेंट होना चाहिए। ये दोस्तों मुझे कंफ्यूज लग रहा है, ये गलत है। अगर आपको फ्रीक्वेंसी पूछता है तो वो प्लस माइनस तीन परसेंट कम ज़्यादा हो सकती है, लेकिन वोल्टेज प्लस माइनस पाँच परसेंट कम ज़्यादा हो सकता है। करेक्ट आंसर इसमें डी आएगा दोस्तों।
डीसी जनरेटर में कम्यूटेटर का क्या कार्य है? तो दोस्तों ये लगभग सभी को मालूम होगा, डीसी जनरेटर में कम्यूटेटर है एसी वोल्टेज को डीसी वोल्टेज में बदल दो। करेक्ट आंसर सी। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, टर्बो उच्च गति प्रत्यावर्ती के लिए किस प्रकार का रोटर प्रयोग किया जाता है? तो सभी को मालूम होगा कि बेलनाकार, बेलनाकार पोल प्रकार का रोटर होता हुआ है उच्च स्पीड के प्राप्त होता है, बल्कि आपका सेलेंट होता हुआ निम्न गुण गति प्राप्त करने के लिए काम में लेते हैं। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, पोनी मोटर का प्रयोग करना खालिस्तान के लिए स्टार्टिंग विधि है, तो वो होती है तुल्यकालीन मोटर। क्या होती है? तुल्यकालीन मोटर। अगला क्वेश्चन है, यदि एक तुल्यकालीन मोटर अति उत्तेजित यानी एक्साइटेड होकर चल रही है तो शक्ति कारक खालिस्तान होगा, तो वो होगा अग्रगामी, यानी क्या होगा? अग्रगामी यानी लीडिंग। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, विमानों, जहाज़ों और कई यूरोपीय देशों में घरों में विद्युत आपूर्ति की सुरक्षा प्राथमिक पर ध्यान देते हुए विद्युत आपूर्ति लाइन में खालिस्तान दिया जाता है 110 वोल्टेज। क्या दिया जाता है? 110 वोल्टेज। कितना दिया जाता है? 110 वोल्टेज। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों। परिपथ सर्किट में इलेक्ट्रॉन को धकेलने वाले दाब को खालिस्तान कहा जाता है, यानी इलेक्ट्रॉन को प्रभावित करने वाला बल क्या कहलाता है? ईएमएफ होता है, लेकिन उसका क्या होता है? वोल्ट, यानी वोल्टेज के द्वारा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, एक ब्रिटिश अश्व शक्ति यानी हॉर्स पावर यानी एच पी खालिस्तान के बराबर होती है, तो वो सात सौ छियालीस वाट होती है। अगर मीट्रिक मुझे तो वो सात सौ पैंतीस पॉइंट पाँच वाट होती है दोस्तों। अगला क्वेश्चन दोस्तों, अमेरिका में डोमेस्टिक बिजली की परिचालन आवृत्ति है, तो दोस्तों you America में क्या है? साठ एच जेड है। क्या है? साठ हर्ट्ज है। अगला क्वेश्चन है, तुल्यकालीन मोटर में शुरुआती बलाघूर्ण टार्क प्रदान करने, करने और चाल दोलन हंटिंग प्रभाव को रोकने के लिए क्या प्रयोग किया जाता है? तो डैम्पिंग वार्निंग किया जाती है, क्या हंटिंग दोष को दूर करते हैं। करेक्ट आंसर चार नंबर। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, निम्न में से किसका प्रयोग केबल में यांत्रिक सुरक्षा प्रदान करने के लिए किया जाता है? तो बताओ किसे यांत्रिक सुरक्षा प्रदान, तो कवचित तार को, किसके कवचित तार को सुरक्षा प्रदान करने के लिए किया जाता है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, निम्न में से किस जनरेटर के टर्मिनल वोल्टेज शून्य होते हैं जब वह बिना किसी लोड के चल रहा होता है? तो बताओ दोस्तों कौन सा जनरेटर है? वो आपका सीरीज वाउंड जनरेटर है जो बिना लोड के चल रहा है, तो उसमें शून्य वोल्टेज टर्मिनल वोल्टेज होंगे। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, मध्यवर्ती स्विच का प्रयोग सीढ़ियों की वायरिंग में किया जाता है जब जहां एक लैंप नियंत्रित होता है। तो दोस्तों कुल मिला के आपका जीने की वायरिंग होता है तो वह तीन और अधिक स्थानों से नियंत्रित किया है। कुल मिला के वहाँ पर कौन सा स्विच आता है? टू वे स्विच काम में लिया जाता है दोस्तों। करेक्ट आंसर एक नंबर। अगला है, सीसा एसिड बैटरी में इलेक्ट्रोलाइट स्तर बनाए रखने के लिए खालिस्तान पानी का प्रयोग किया जाता है। तो लगभग सबको मालूम होगा, उसे डिस्टिल वाटर बोलते हैं, यानी आपका शुद्ध जल यानी आंसू जल कहते हैं। करेक्ट आंसर एक नंबर। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, ट्रांसफार्मर में लोड के अनुसार किस प्रकार के क्षय में परिवर्तन होता है? तो वो होता है आपके ताम्र क्षति, यानी ट्रांसफार्मर में लोड जैसे जैसे बढ़ेगा तो उसमें ताम्र क्षति का मान बढ़ेगा। तो इसमें क्योंकि वाइंडिंग गर्म होगी तो इसमें क्या होती है, ताम्र क्षति बढ़ती है। अगला क्वेश्चन है, मापन यंत्रों में बाल कमानी खालिस्तानी यानी बाल कमानी किसकी बनी होती है? तो वो फास्फोरस ब्रॉन्ज की बनी होती है, यानी फास्फोरस ब्रॉन्ज की। लगभग सभी को अच्छा है क्वेश्चन दोस्तों। अगला डेल्टा कनेक्शन में लाइन वोल्टेज बराबर क्या होता है, phase voltage, correct answer A. अगला क्वेश्चन है, तीन फेज प्रणाली में वाइंडिंग कॉइल के बीच फेज अंतर होता है 120 डिग्री, सिंगल फेज में पूछे तो 90 डिग्री दोस्तों। मोटर का प्रयोग खालिस्तान मिक्सर में किया जाता है तो आपकी यूनिवर्सल मोटर होती है जिसका उपयोग मिक्सर ग्राइंडर आदि में किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, परमाणु बिजली उत्पादन संयंत्र का ईंधन खालिस्तान होता है किसका होता है दोस्तों? यूरेनियम थोरियम, यानी यूरेनियम थोरियम होता है जिसकी वाष्प बहुत ज़्यादा होती है, इसी कारण इसको परमाणु बिजली उत्पादन में काम में लेते हैं दोस्तों। अगला क्वेश्चन दोस्तों, when iron loss and copper loss are equal transformer effect will be, तो क्या होता है दोस्तों फुल लोड पर, यानी कुल फुल फुल लोड पर क्या होता है आपका आयरन लॉस और कॉपर लॉस क्या होता है बराबर होता है, यानी इक्वल होता है। तो करेक्ट आंसर, यानी कौन से लोड पर इसका आयरन लॉस और कॉपर लॉस बराबर होता है, वो फुल लोड पर इसका बराबर होता है, यानी अधिकतम दक्षता पर होता है। अगला क्वेश्चन है, गिन नोब एल श्रृंखला यानी एमसीबी का एमसीबी का खालिस्तान में प्रयोग ढंग से किया जाता है तो वह लाइटिंग सर्किट में किया जाता है, करेक्ट आंसर ए। काम के लिए वॉइस का चयन खालिस्तान पर निर्भर करता है। तो दोस्तों आपका वॉइस होता है जो टेबल वॉइस ये होती है, तो जो इसका चयन किस पर निर्भर करता है तो दोस्तों वो निर्भर करता है आपके कब्जे का आकार, यानी उसके जो जबड़े होते हैं उस पर निर्भर करता है दोस्तों। अगला, निम्न में से किस सेल का कार्यकाल सबसे लंबा होता है? तो दोस्तों आपका लिथियम सेल है। तो लिथियम सेल कौन सा होता है जो आपके फ़ोन की बैटरी में होता है, वो आपका लिथियम सेल होता है। करेक्ट आंसर ये आ गया। किस प्रकार के ट्रांसफार्मर का प्रयोग, किस प्रकार के ट्रांसफार्मर का प्रयोग वोल्टेज स्टेबलाइजर में के लिए किया जाता है? तो बताओ दोस्तों, इसके लिए हमें ऑटो ट्रांसफार्मर स्टार्टर का प्रयोग करते हैं। किसका करते हैं? ऑटो ट्रांसफार्मर स्टार्टर का प्रयोग करते हैं। अगला क्वेश्चन है, किस विद्युत उत्पादन संयंत्र की संचालन लागत न्यूनतम होती है? तो बताओ किसकी होती है? तो वो तो हाइड्रो इलेक्ट्रिकल की सबसे कम लागत होती है। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, किस स्टार्टर में तीन संकुचक और एक टाइमर का प्रयोग किया जाता है? दोस्तों वो तो आपका ऑटोमेटिक स्टार डेल्टा स्टार्टर है, जिसमें तीन नॉर्मली कॉन्टेक्टर होते हैं और एक टाइम में रिले होती है। तो करेक्ट आंसर ए।
अगला क्वेश्चन दोस्तों, ट्रांसफार्मर की सुरक्षा के लिए आमतौर पर किस प्रकार के रिले प्रयोग किए जाते हैं? तो दोस्तों आपका ट्रांसफार्मर होता है, यानी जो ऑयल ट्रांसफार्मर उसमें बकोलोज रिले एक सुरक्षा युक्ति यानी रिले की तरह कार्य करती है, जो क्या करती है उसमें आंतरिक दोष पैदा होने पर एक अलार्म बेल बजाकर सूचना देती है और परिपथ को सप्लाई से ऑफ हटा देती है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, ए सी एस आर का पूर्ण रूप, काफ़ी अच्छा क्वेश्चन दोस्तों, काफ़ी बार एग्जाम पूछा गया है। तो ए यानी एल्यूमिनियम, सी यानी कंडक्टर, एस यानी स्टील <clears throat> और आर यानी आर यानी होता है, हाँ दोस्तों देखो इसमें एल्यूमिनियम कंडक्टर स्टील रेनफोर्ड क्या होती है, रेनफोर्ड होता है। तो करेक्ट आंसर इसमें तीन नंबर। अगला क्वेश्चन है, तीन फेज पावर लाइटिंग लोड के लिए केबल खालिस्तान कोर का होना चाहिए, तो होता है साढ़े तीन कोर। क्यों? क्योंकि तीन फेज का आधा न्यूट्रल का। अगला क्वेश्चन दोस्तों, डोमेस्टिक एसी आपूर्ति में आरएमएस मान कितना होता है? लगभग सबको मालूम होगा, आरएमएस मान जीरो पॉइंट सात सात होता है, जीरो पॉइंट चार सैंतीस औसत मान होता है। ठीक है दोस्तों। अगला क्वेश्चन दोस्तों, फ्यूज तार में खालिस्तान प्रतिरोधकता और खालिस्तान गलनांक होना चाहिए, यानी निम्न तो क्या होता है प्रतिरोध और निम्न क्या होना चाहिए गलनांक होना चाहिए। तो करेक्ट आंसर दो नंबर। अगला क्वेश्चन दोस्तों, जब एक सीसा एसिड बैटरी को उच्च करंट से आवेशित और निरावेशित किया जाता है तो को तो क्या घटित होता है? तो बताओ दोस्तों, कौन सा दोष होता है? बकलिंग दोष। यानी जब किसी सेल या बैटरी को उच्च दर पर चार्ज किया जाता है, डिस्चार्ज किया जाता है, तो उसकी प्लेटें ऐंठ जाती है, उसे बोलते हैं बकलिंग दोष। तो करेक्ट आंसर तीन नंबर दोस्तों। अगला क्वेश्चन दोस्तों, केबल के जोड़ों के लिए केबल के जोड़ों के लिए पकड़ लक्ष्य किस सामग्री से बने होते हैं? तो दोस्तों वो आपके एल्यूमिनियम या तांबे के बने होते हैं। करेक्ट आंसर चार नंबर। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, करंट ट्रांसफार्मर एक खालिस्तान है, तो करंट ट्रांसफार्मर आपका एक स्टेप अप ट्रांसफार्मर होता है। करेक्ट आंसर चार नंबर। अगला क्वेश्चन दोस्तों, बीआईएस के अनुसार इमारतों भू इलेक्ट्रॉन के बीच की दूरी खालिस्तान से कम नहीं होनी चाहिए, तो वो होती है एक पॉइंट पाँच मीटर से कम नहीं होनी चाहिए, यानी दो अर्थों के बीच की दूरी एक पॉइंट पाँच मीटर से कम नहीं होनी चाहिए। अगला क्वेश्चन है, एक बारह सौ मीटर तार साठ ओम का प्रतिरोध, दो सौ चालीस मीटर का तार का प्रतिरोध की गणना करो। तो दोस्तों इसके प्रतिरोध की गणना करनी है तो आसानी से आप कर सकते हो इसके प्रतिरोध की गणना दोस्तों। ठीक है दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, प्रत्यक्ष प्रकाश व्यवस्था में किस वस्तु का कितनी रोशनी पड़ती है? तो नाइन्टी परसेंट पड़ती है, नब्बे परसेंट पड़ती है प्रत्यक्ष में। अग्नि अलार्म प्रणाली के भाग क्या है? तो अग्नि अलार्म प्रणाली के भाग होते हैं दोस्तों धुआं, हाँ एक मिनट दोस्तों पेन ले ले, धुआं, ऊष्मा डिटेक्टर, घटिया, डिकेम पैनल, अलार्म पैनल, बैटरी आदि। तो इसका करेक्ट आंसर तीन नंबर।
अगला क्वेश्चन दोस्तों, ये आपका सेल वाला लेसन है। यदि 1.5 वोल्ट के छः सेल श्रृंखला में जुड़े हैं लेकिन सेल के विपरीत दिशा में में जुड़ा हुआ है तो फिर कुल वोल्टेज कितनी होगी? तो दोस्तों आप डायग्राम थोड़ी देर रखा है, एक मिनट क्वेश्चन दोबारा देखते हैं। यदि 1.5 वोल्ट के छः सेल श्रृंखला श्रेणी क्रम जुड़े हैं लेकिन एक सेल विपरीत दिशा में जुड़ा है, एक विपरीत में और सारे सही है, तो दोस्तों छः पंद्रह छः की नब्बे नौ वोल्ट हो गई, लेकिन एक विपरीत दिशा में हो रहा है तो एक विपरीत में हो रहा है तो इसमें एक की तो एक ही आ गया एक ही आ गया, तो एक पॉइंट पाँच और एक पॉइंट पाँच वोल्ट यानी एक पॉइंट पाँच से एक पॉइंट पाँच कर दो, तीन वोल्टेज कम कर दो, तो इसमें से नौ में से तीन गए तो कितने बजेगा छः, तो इसका करेक्ट आंसर एक नंबर। अगला है वोल्टेज ग्रेडिंग में 650 वोल्ट से 33,000 वोल्टेज के बीच की सीमा को खालिस्तान कहा जाता है, तो उसे बोलते हैं उच्च वोल्टेज। क्या बोलते हैं? उच्च वोल्टेज। अगला क्वेश्चन है बी आई एस के अनुसार फर्श से छत के पंखे की न्यूनतम ऊंचाई खालिस्तान होनी चाहिए, तो वो होती है दो पॉइंट पिछहत्तर मीटर। क्या होती है? दो पॉइंट पिछहत्तर मीटर। अगर स्विच बोर्ड की पूछे तो वो एक पॉइंट पाँच मीटर होती है दोस्तों। तो दोस्तों लगभग आपका वीडियो काफ़ी बड़ा हो चुका है, तो दोस्तों एक दो क्वेश्चन और आते हैं वो और कर लेते हैं क्लियर। अगला क्वेश्चन, सजावटी प्रकाश व्यवस्था श्रृंखला में कई लाइट द्वार नियंत्रण होती है, तो दोस्तों उसमें कौन सा स्विच काम है? तो वहाँ ड्रम स्विच, ड्रम स्विच काम है, तो करेक्ट आंसर बी। दोस्तों सभी क्वेश्चन जरूर देखे जाना क्योंकि एग्जाम की दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण है। अगला क्वेश्चन दोस्तों, ये क्वेश्चन पहले भी आ चुका है, एमसीबी का पूरा रूप, तो miniature circuit breaker, correct answer एक नंबर। अगला क्वेश्चन दोस्तों, हाई स्पीड इस्पात में कार्बन का प्रतिशत कितना होता है? काफ़ी अच्छा क्वेश्चन दोस्तों, तो जीरो पॉइंट पिछहत्तर से एक परसेंट। क्या होता है? जीरो पॉइंट पिछहत्तर से एक परसेंट। अगला है प्रत्यावर्तिक का कार्य सिद्धांत, यानी आपका अल्टरनेटर का सिद्धांत क्या होता है? यह फैराडे के विद्युत चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत पर कार्य करता है, करेक्ट आंसर बी। अगला है ट्राई स्क्वायर का प्रयोग खालिस्तान कोण की सटीकता मापने के लिए, जैसे तो सबको मालूम है लगभग समकोण पर होता है, तो इसका करेक्ट आंसर नब्बे डिग्री दोस्तों। अगला क्वेश्चन है डीसी सीरीज मोटर का प्रारंभिक टार्क क्या होता है? यानी उच्च स्टार्टिंग टार्क होता है। अगर शंट का पूछे तो स्थिर गति की मोटर होती है। अगला है एक थर्मोकपल उपकरण खालिस्तान पर काम करता है तो वह पीजो इलेक्ट्रिकल प्रभाव पर कार्य करता है, यानी उच्च तापमान पर कार्य करता है। अगला क्वेश्चन है एक पूर्ण लोड अवस्था में ट्रांसफार्मर में ताम्र क्षति सौ एक हज़ार वाट है तो आधे लोड पर क्षति क्या माना पाँच सौ। हाँ दोस्तों यहाँ पर ध्यान रखना, अगर पूर्ण लोड पर ताम्र क्षति एक हज़ार वाट है तो आधे लोड पर तो इसका एक चौथाई हो जाएगा, तो आप एक हज़ार में कितना भाग दोगे? चार का दागा, तो चार का भाग दोगे तो दो सौ पचास वाट होगा दोस्तों। अगला है तार के मानक गेज की सीमा कितनी होती है, यानी कुल मिला के एच डब्ल्यू जी की साइज क्या होती है तो जीरो से छत्तीस एच डब्ल्यू जी तक तारों की साइज मापी जा सकती है। काफ़ी अच्छा क्वेश्चन दोस्तों। अगला क्वेश्चन है भारत में बिजली की आवृत्ति, हर एग्जाम में ये क्वेश्चन आ रहा है दोस्तों, तो कितनी होती है? पचास एच जेड। अगला क्वेश्चन है फ्लोरेसेंट लैम्प में इस्तेमाल होने वाले इलेक्ट्रॉनिक्स चौक का पावर फैक्टर क्या होता है, तो होता है नाइन नाइन्टी एट परसेंट। तो दोस्तों आज के लिए बस इतने क्वेश्चन मिले, नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे एक नई क्वेश्चन सीरीज लेके। तो आपका तहे दिल से धन्यवाद आपका कीमती समय देने के लिए।